Hello everyone, my name is Gaurav and welcome to the channel. तो फ्रेंड, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ open book examination के बारे में। आप सभी को पता होगा ट्वेल्थ ऑफ दिसंबर से सभी बच्चों के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और सभी जो स्टूडेंट्स हैं जिनका न्यू एडमिशन हुआ है उनको लिंक भी प्रोवाइड कर दिया गया है उनकी ईमेल आईडी पर, या फिर कॉलेज ने कुछ पर्टिकुलर्स निकाले उसके अंदर एक लिंक प्रोवाइड किया गया है, उसके थ्रू आप ज्वाइन कर सकते हैं क्लास ग्रुप, then अपना जो OBE examination है उसे दे सकते हैं। और फ्रेंड, मैं आपसे इस वीडियो में कुछ टिप्स के बारे में बात करूंगा। अगर आप OBE exam दे रहे हैं तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा एग्जाम देने से पहले, ताकि आपके जो मार्क्स हैं बहुत अच्छे आए, कोई गलती ना हो आपसे। तो गाइस, ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को स्किप मत करिएगा। और फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको ड्यू से भी सारी अपडेट्स मिलती रहें। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। काफ़ी बच्चे ये पहली बार सुन रहे होंगे, जो अदर स्टेट के होंगे हो सकता है वो पहली बार ये नाम सुन रहे होंगे, लेकिन दिल्ली वाले तो सुनते ही रहते हैं क्योंकि हमारे टाइम पे भी ये चलता आ रहा था कि OBE exam होगा। जब मैं इलेवन ट्वेल्थ में था उस टाइम पे भी हमारा एक OBE exam conduct हुआ था। कुछ इंस्टीट्यूट थे जो कि हमारे स्कूल में विजिट किए थे उस टाइम पर, अराउंड 2011 के आसपास मैं बात कर रहा हूँ, और हमारा OBE exam लिया गया था। तो हम भी काफ़ी शौक थे कि सर ये कैसा एग्ज़ाम है कि आपको बुक खोल के आंसर्स देने हैं। बट जब हमने एग्ज़ाम दिया था और जो हमारे सामने क्वेश्चंस थे वो बहुत ज़्यादा डिफरेंट थे। तो गाइज़, जो OBE exam होता है ये कोई सिंपली एग्ज़ाम नहीं होता। जैसे आपके एग्ज़ाम्स आते हैं या CBSE आप देख के आए हो, आप ट्वेल्थ बोर्ड देख के आए हो, या आपका एज it is exam नहीं आता। इसमें आपसे क्वेश्चंस ये नहीं पूछते हैं ड्यू के जो प्रोफेसर्स होते हैं जो एग्ज़ाम को प्रिपेयर करते हैं, जो आपका क्वेश्चन पेपर को प्रिपेयर करते हैं, उसके अंदर आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता कि आपके फादर का नाम क्या है। आपसे इनडायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपके जो चाचा हैं उनके बड़े भाई का नाम क्या है। ऑब्वियसली आपके जो चाचा हैं उनके जो बड़े भाई होंगे वो आपके फादर ही होंगे, ठीक है। तो इसमें जो एग्ज़ाम्स के अंदर जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपसे ये नहीं पूछा जाएगा क्यों और क्या, इसमें जो आंसर देने होंगे आपको क्वेश्चंस के वो होगा कैसे। तो गाइस, ये कैसे का आंसर ढूंढने के लिए आपको पूरा डीपली पढ़ना होगा टॉपिक, उसी के बाद आप कैसे का आंसर दे पाओगे। क्योंकि फ्रेंड जो कोई how word है यही एक आंसर को आंसर बनाता है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखना, इतना लीनिएंट मत लेना इस एग्ज़ाम को कि ऐसे ही कर देंगे, open book exam है या फिर जो भी है, हम फ्रेशर्स हैं। तो फ्रेंड, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा, इसको लीनिएंट मत लेना, कोई भी गलती मत करना, क्योंकि यार फ्रेशर हो तो होप्स हो आपको हर चीज़ का, मतलब मुझे ऐसा फील होता है कि अभी आपको इतनी नॉलेज नहीं होगी, क्योंकि मेरे पास तो सेवन ईयर का एक्सपीरियंस है, मैं ड्यू के साथ सात साल से जुड़ा हुआ हूँ, तो मुझे सारी अपडेट भी मिलती रहती है, प्रोफेसर के थ्रू वो मुझे बताते भी रहते हैं कि क्या रिस्पॉन्स आ रहा है न्यू स्टूडेंट्स का। और आपने देखा ही होगा कि सेवन्थ कट ऑफ आ चुकी है। सेवन्थ कट ऑफ आने के बाद भी काफ़ी अच्छे स्टूडेंट्स हैं जिनका एडमिशन अभी भी नहीं हुआ, लेकिन उनकी होप जारी है। और यार होप होनी भी चाहिए आपकी, क्योंकि मेरे को भी ऐसा लग रहा है कि अभी एट्थ, नाइन्थ और टेंथ कट ऑफ भी आ सकती है ड्यू की, क्योंकि अभी काफ़ी सीट्स बाकी है। मेरे जो प्रोफेसर है कॉन्टैक्ट्स में, काफ़ी कॉलेज में, शिवाजी में, राजधानी में, श्री गुरु गोविंद सिंधु और किरोड़ीमल, मैंने इनसे कांटेक्ट करने की कोशिश भी करी थी और कांटेक्ट भी हुआ था मेरा। तो फिर मुझे यही बता रहे थे कि अभी काफ़ी सीट्स वहाँ पे अभी फिल नहीं हुई है, तो हो सकता है कि जो आपकी ninth oh sorry eighth nine tenth cut off आने के चांस होंगे। तो होप सो बजरंग बली क्या कहते हैं कि आप सबका एडमिशन हो ही जाए इस साल ड्यू के अंदर। तो चलिए मैं ओबी के बारे में बात कर लेता हूँ। अगर आप ओबी एग्ज़ाम दे रहे हैं तो आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा एग्ज़ाम देने से पहले। तो फ्रेंड देखो, हो जो आपके ओबी एग्ज़ाम्स होंगे उनके अंदर आपके लगभग फोर टू फाइव क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपने अपने इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में असाइनमेंट तो किए ही होंगे, तो उसी तरीके से आपको ओबीई एग्ज़ाम आपको देना होता है। एक अच्छे से पहले से ही आप, जैसे एक मान लेता हूँ मैं आपका कल जो भी आपका डे है, जैसे ट्वेल्व या थर्टीन को आपको ओबीई एग्ज़ाम है, तो आप एक दिन पहले ही अपनी शीट को प्रिपेयर कर लीजिएगा। शीट प्रिपेयर का मतलब आप हर एक पेजेस पे अपनी हर एक पेजेस में, मतलब मैं आपको लिटरली बताऊं फाइव टू सिक्स पेजेस पे जो भी आपका रोल नंबर है, आपका बैच है, आपका ईयर है, आपका कॉलेज है, इन सबको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। उससे क्या बेनिफिट होगा मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि कभी कभार क्या होता है सर्वर डाउन होता है, आपको पता ही होगा जिन्होंने ड्यू में एडमिशन लिया है, सर्वर डाउन से तो वो जूझते ही आ रहे हैं। तो फ्रेंड जब भी आप अपना जो असाइनमेंट है या फिर आप जो आपका ओ बी एग्जाम्स है उसे आप कर लोगे, उसे फ़ोटो क्लिक करके जब भी आप सेंड करोगे ईमेल आईडी पे या फिर किसी भी प्रोफेसर के व्हाट्सएप नंबर पे या फिर पीडीएफ फॉर्म में, तो कभी-कभी ऐसा होगा कि वो जो आपका पूरा एग्ज़ाम है वो जो भी आपकी शीट्स हैं वो एक बार में नहीं जाएगी। तो आप एक काम करना, जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे उन क्वेश्चंस को लिखने से पहले ऊपर एक अपना जो भी डेटा है उसको वहाँ पे लिख देना, जो जैसे कि आपका एग्जामिनेशन क्या है, अपना रोल नंबर क्या है, आपका कौन सा ईयर है, कौन सा सेमेस्टर है, कौन सा कॉलेज है, आपका नेम, जो भी आपकी सारी डिटेल्स है वो हर क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले लिख देना, ताकि जब भी कोई क्वेश्चन आपका चेक हो, जब भी कोई आंसर आपका चेक हो, तो आपको आ, मतलब उसके थ्रू, इंट्रोडक्शन के थ्रू जज कर लिया जाए। मैं नहीं चाहता कि आप पांच क्वेश्चंस का आंसर दे रहे हैं लेकिन प्रोफेसर के पास सिर्फ तीन क्वेश्चन पहुंच रहे हैं। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखना, हर एक पेज पे अपनी डिटेल्स को लिख देना, एक दिन पहले ही ये काम कर लेना, ताकि आपको एग्जामिनेशन के टाइम पे आ, कोई दिक्कत ना आए, आपको टाइम की कमी ना हो। और फ्रेंड अगर आपको फिर भी कोई क्वेरी होती है किसी रिलेटेड, कॉलेज से रिलेटेड, या फिर लिंक नहीं आया, कैसे अपलोड करने हैं, क्या क्राइटेरिया है, कौन सा सॉफ्टवेयर करना है, तो आप मुझे INSTAGRAM पे आइए और मुझे DM करिए, मैं आपसे बात करूंगा, जो भी आपके सॉल्यूशंस है वो प्रोवाइड कराऊंगा जितना मैं हो सकूंगा। और फ्रेंड अगर मैं आपका रिप्लाई नहीं कर पा रहा तो इस चीज़ का अफसोस मत करना, रात को दस बजे मैं लाइव आता हूँ और आप सभी का मैं रिप्लाई करता हूँ।
तो फ्रेंड्स, जैसे आप अपना एग्ज़ाम कर लेंगे, एक एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पे जाके एडोब स्कैनर के नाम से, उसे आप पहले से इंस्टॉल कर लीजिएगा और उससे आप अपना जो, जो आपकी आंसर शीट्स हैं उनको स्कैन करके देन आप अपलोड कर सकते हैं या फिर मेल कर सकते हैं। और फ्रेंड, इस चीज़ का ध्यान रखना, जो भी आपका कैमरा क्वालिटी होगी काफ़ी अच्छा होना चाहिए। किसी भी घर में किसी का भी कैमरा लेना, चाहे फादर, मदर, ब्रदर, किसी का भी कैमरा हो, अच्छी क्वालिटी का हो, ताकि कोई भी गलती ना हो आपसे। मैं नहीं चाहता यार आपके फर्स्ट सेमेस्टर में ही मार्क्स लटक जाएं, बैक आ जाए, फलाना आ जाए, जो भी आ जाए। तो कोशिश ये करना, चाहे पड़ोसी को उठा के ले आना, लेकिन भाई साहब एक नंबर क्वालिटी चाहिए, क्योंकि वो ऑब्वियसली वो भी जो वहाँ पे प्रोफेसर होंगे वो भी ऑनलाइन चेक करेंगे, उसका प्रिंट आउट तो निकालेंगे नहीं। तो कोशिश ये करना कैमरा बहुत अच्छा होना चाहिए और एडोब स्कैनर उसके अंदर होना चाहिए। आपका जो नेट कनेक्टिविटी है बहुत अच्छी होनी चाहिए, जो भी आपके पेपर्स हैं बहुत अच्छी क्वालिटी के होने चाहिए, और आपको प्लेन पेपर हो या फिर आपके लाइनिंग वाले पेपर हो, कुछ भी चल सकता है, नो प्रॉब्लम, इसमें कोई इशू नहीं है। तो फ्रेंड, इन सभी चीज़ों को ध्यान रखना एग्ज़ाम देने से पहले। अगर फिर भी कोई डाउट होता है तो INSTAGRAM पे आके पूछ लो, कोई गलती मत करना। तो फ्रेंड, इन सभी चीज़ का ध्यान रखना अगर आप OBE exam दे रहे हो तो बहुत इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम है। तो गाइस, होप सो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और ये वीडियो आपके लिए यूजफुल तो रही होगी, hit the like button, do subscribe and press the bell icon. We will meet in next video with another DU updates. जय हिंद, जय भारत।